हेलो फ्रेंज, अपने अकसर देखा होगा कि कई बार बॉड़ी को स्लिम लखने के चकर में हम सही तरीके से वर्काउट ही नहीं कर पाते हैं इसकी वज़े से हमारा टमी तो स्लिम हो जाता है लेकिन हमारा लोर एरिया बिल्कुल भी स्लिम नहीं हो पाता है और इसी वज़े से हमारी थाइस भी काफी ज्यादा मोटी मोटी दिखाई देती हैं चलिया आज जनते हैं कुछ ऐसे आसान से तरीके जो आपके थाइस के फैट को कम करने में आपकी मदद करेंगे दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपके थाइस पर बहुत ज्यादा फैट ना हो तो आपको कुछ चीजों को करने की जरूरत है सबसे पहले आपको यह जरूरत है कि हमारी थाइस पर फैट जंता कैसे है दोस्तो अगर आप सही तरीके की डाइट कंजूम नहीं करते हैं तो cellulite हमारी बाटी के अंदर जबना शुरू हो जाता है और वही cellulite हमारी बौडी को बाहरी तोर पर फुला देता है जिसकी वज़े से हमारा टमी, हमारे हिप, हमारी थाइस काफी ज़्यादा मोटी दिखाई देती है इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका सैलूलाइट कम हो तो आपको व्यायाम करने की, पुशप्स करने की, एक्सरसाइस करने की, एरोबिक्स करने की या फिर सही तरीके से दौर लगाने की प्राक्टिस सुरू कर देनी चाहिए अगर आप सिंप्ली सिर्फ सुभा आदे गंटे के लिए दौर लगाते हैं तो उसकी वज़े से भी ये आपके पूरे वर्काउट को कम्प्लीट कर देता है आपकी पूरी लोर बॉडी पर सही तरीके से काम करता है लोर बॉडी को अच्छे तरीके से मिंटेन करने में आपकी मदद करता है अगर आप सही तरीके की डाइट के साथ व्यायाम करना शुरू करते हैं तो ये आपकी बॉड़ी को मिंटेन करने में आपकी काफी मदद कर सकता है। सो दोस्तों ये सारी चीज़े जरूर ट्राय करिए ताकि आप भी अपनी थाइस के फैट को आसानी से घटा पाएं। मेरी ब्यूटी और हलसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।